हेलो wangxian फैमिली, आप सभी का स्वागत है गाइस। तो आज मैं इस फैन फिक्शन का नेक्स्ट पार्ट लेके आई हूँ। उम्मीद है आप सभी लोग ठीक होंगे। तो स्टार्ट करते हैं। हमने देखा था कि जो वांगजी जो होता है उसने तो अपना प्लान सक्सेसफुल कर लिया होता है और उसने जो उसके अंकल का जो राइट हैंड होता है, जो उसका खास आदमी होता है, उसको मतलब कि गिरफ्तार करवा दिया होता है और वो बहुत खुश होता है। और इधर जो वेंग होता है वो थोड़ा दूर गया होता है अपने आप को अकेला रखने के लिए, क्योंकि वो थोड़ा सा इस टाइम परेशान होता है, क्योंकि जो कुछ भी उसके और वांगजी के बीच में हुआ उसको सब कुछ याद होता है, पर वो बस एक्टिंग कर रहा होता है कि उसको मतलब कुछ याद नहीं है, ताकि जो वांगजी है उसको ऐसा ना लगे कि उसने वेंग के साथ गलत किया है, कि जो कुछ भी उन दोनों के बीच हुआ उसमें वेंग को पता था कि कहीं ना कहीं जो ज़्यादा गलती है वो वेंग की है, क्योंकि वेंग ने ही जो पहले स्टार्टिंग की थी, तो इसलिए जो वेंग था वो इस बात को झुटला रहा था कि उसको सब कुछ पता है कि उन दोनों के बीच क्या हुआ है। और जो वांगजी था वो ये सब करने के बाद अपने अंकल के साथ वो बहुत खुशी खुशी जो होता है वहाँ से घर लौट आता है और घर आके उसको पता लगता है कि जो वेंग है वो नहीं है। जब वो अपने दूसरे नौकरों से पूछता है वेंग के बारे में तो वो लोग कहते हैं कि वो कह के गए हैं कि वो कुछ देर में वापस आ जाएंगे, उन्हें कुछ ज़रूरी काम था इसलिए वो बाहर गए हैं। तो वांगजी मन में सोचता है कि अब क्या हो गया इसको, अब बाहर जाने की क्या ज़रूरत पड़ गई, इसे पास तो है कि अभी इस टाइम हालात सही नहीं है, क्योंकि अभी अभी उसने जो वांग अपने अंकल के जो खास आदमी को है वो अरेस्ट कराया था और उसको सज़ा मिली थी। तो उसको पता था कि अब जो है उसके जो अंकल है वो चुप नहीं बैठेंगे, उसको मतलब कि वो ज़रूर कोई ना कोई तगड़ा एक्शन लेंगे, क्योंकि वांगजी के कारण जो उसके आदमी है वो उसकी जो मौत हो गई है, क्योंकि उसको मौत की सज़ा दे दी दे दी गई थी। तो अब उसको पता था कि अब वो पकड़े जाएंगे, मतलब कि अब वो कई कोई मतलब कि तगड़ा स्टेप लेंगे उनके ख़िलाफ़। वांगजी को ये चीज़ पता थी, तो वो वेंग की टेंशन कर रहा होता है। तो ऐसा क्या होता है कि काफ़ी मतलब कि शाम है, रात हो जाती है, वेंग घर नहीं लौटता कि तभी क्या होता है कि उधर से जो उसके अंकल होते हैं वो एंट्री करते हैं वांगजी के घर में, और उनके कुछ आदमी होते हैं और वो आते हुए आते हैं तो वेंग उनको वांगजी उनको देख खड़ा हो जाता है, उनको रिस्पेक्ट देता है और फिर उनसे पूछता है कि आप यहाँ पे कोई बात है, कुछ ज़रूरी काम था जो आप खुद यहाँ पे चल के आए हैं, बताइए, कुछ काम है मेरे लिए, कोई हुक्म है तो मैं आपके लिए कर सकता हूँ, आपको मुझे बुला लेना चाहिए था, आपको खुद महल से दूर इतनी दूर चल के आने की क्या ज़रूरत थी। तो उसके अंकल कहते कि क्यों मुझे क्यों नहीं आना चाहिए था, आखिर तुम मेरे नेफ्यू हो और इस राज्य के होने वाले नेक्स्ट किंग हो, तो कोई भी अगर मुझे तुमसे बात करनी हो, कोई भी काम हो तो मुझे खुद तुम्हारे पास चल के आना चाहिए, मेरे बाद तुम ही तो हो, सबसे ज़्यादा पावरफुल हो। ऐसा कहने के बाद उसके अंकल कहते हैं कि तुम अपना सामान पैक करो और तुम्हें मैं महल में शिफ्ट करूँगा, तुम अब और बाहर नहीं रहोगे। तो वांगजी कहता है कि आप ऐसा क्यों कह रहे हो, मैं यहीं ठीक हूँ, ये मेरे मॉम डैड का घर है, मैं बिल्कुल कंफर्टेबल हूँ, मैं ऐसे छोड़ के नहीं जाऊँगा।
तो उसके जो अंकल होते हैं वो कहते हैं कि नहीं वांग जी, तुम यहाँ नहीं रहोगे, तुम मेरे साथ महल में रहोगे, वैसे भी अब मेरी उम्र हो चुकी है और अब कुछ समय बाद तुम किंग बनोगे, तो इसीलिए यही अच्छा होगा कि तुम महल में रह के सब कुछ देखो सीखो, और तुम जितना मेरे नज़दीक रहोगे उतना ही तुम्हारे लिए बढ़िया होगा, तुम मुझसे बहुत कुछ सीख सकोगे, क्योंकि अभी तुम्हें कुछ नहीं आता है, तुम्हें बहुत कुछ सीखने की ज़रूरत है। इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ महल में रहोगे और तुम यहाँ पे नहीं रहोगे। तुम्हारे जितने भी सर्वेंट्स हैं, तुम्हारे जितने भी खास खास लोग हैं, उन सभी को अपने साथ लो और महल में शिफ्ट हो जाओ, इसलिए मैं तुम्हें लेने के लिए आया हूँ, मैं तुम्हें अभी अपने साथ लेके जाऊँगा। तो वांग जी कहते हैं कि नहीं रुकिए, कम से कम मुझे थोड़ा समय दीजिए ताकि मैं सोच समझ के फिर उसके बाद आ सकूँ, आप मैं अभी तो नहीं जा सकता आपके साथ। तो उसके अंकल कहते हैं कि नहीं, तुम्हें अभी चलना होगा वांग जी, तुम्हारे सोच समझने का समय तुम्हें नहीं दे सकता मैं, क्योंकि तुम और बाहर नहीं सकते, और वैसे भी मुझे सुनने में आया है कि तुम्हारे जो जान को खतरा भी हो सकता है, क्योंकि जो हमारे दुश्मन हैं वो कभी भी तुम पे या मुझ पे अटैक कर सकते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि या तो किंग मैं हूँ या तो तुम बनोगे। तो इसलिए मैंने चाहता कि अगर मुझे कुछ हो भी गया तो मुझे कोई दिक्कत नहीं, पर तुम्हें कुछ ना हो, इसलिए जल्दी चलो। वांग जी मना कराता है, बट उसके अंकल तो गुस्से से कहते हैं कि मैंने तुम्हें बोला ना ये किंग का ऑर्डर है। तो वांग जी होता है वो इस बात पे चुप हो जाता है, क्योंकि उसको पता था कि अब ये जैसे किंग का ऑर्डर है तो उसको फॉलो करना ही पड़ेगा। कि तभी उधर से जो वेंग की जो एंट्री आती है, इसका जो फेस पे थोड़ा लटका हुआ था, पर ऐसे ही वो आके हम देखता है कि जो किंग मतलब वांग जी अंकल है वहाँ पे है, वो आते ही फिर उनको देखता है, उसके अंकल की नज़र पड़ती है तो वो झुक के उनको बो करता है, रिस्पेक्ट देता है। तो उसके अंकल पूछते हैं कि ये कौन है, पहली बार देख रही हूँ, ये तुम्हारा कौन है ये। तो वांग जी थोड़ा घबराता है, फिर फिर उसके पास आता कहता है कि ये ये मेरा न्यू सर्वेंट है, ये मेरी हेल्प करता है, ये मेरा असिस्टेंट है, ये हमेशा मेरे साथ ही रहता है। तो फिर उसके अंकल कहते हैं कि अच्छा तुम्हारे साथ ही रहता तो फिर अभी कहाँ से आ रहा है। तो वांग जी कहता है कि अभी वही मैंने इसको भेजा था बाहर, थोड़ा सा काम था तो मैंने इसको मार्केट भेजा था बस और कुछ नहीं। तो उसके अंकल कहते हैं चलो अच्छा है चलो। फिर उसे कहते हैं चलो लड़के तुम भी चलोगे हमारे साथ, जल्दी करो अपना सामान पैक करो और निकलो। तो उस पर वेंग वेंग कुछ नहीं बोलता। तो वांगजी होता है वो वेंग को इशारा करता है कि तुम यहाँ से जल्दी से हट जाओ सामने से, क्या पता कब उसके अंकल को पता लग जाए कि ये जो पर्सन है ये एक ओमेगा है, क्योंकि उसके अंकल होते हैं वो एक स्ट्रॉन्ग अल्फ़ा होते हैं। तो क्या होता है जो वेंग होता है तुरंत हट के चलाता है पीछे, और वेंग और वांग जी उसको इशारा करता है, इसलिए वो सामान इकट्ठा करने जाता है। तो तो उसके अंकल कहते हैं कि तुम ये जो तुम्हारा नया जो सर्वेंट है काफ़ी अच्छा है, देखो मेरे कहते सारे सारा सामान पैक करने लग गया, हाँ इसे भी चलना चाहिए, ये भी हमारे साथ चलेगा। पर तो फिर तो वांग जी कहते हैं कि नहीं इससे यहीं पर रहने दीजिए, इससे वहाँ रहने की क्या ज़रूरत है। तो उसमें अंकल कहते हैं कि नहीं ये तुम्हारा असिस्टेंट है, तुम्हें तो तुम्हारे साथ रहता है, तो ये तुम्हारे साथ ही जाएगा वहाँ पे, आखिर ये तुम्हारे साथ आता है तभी तो कंफर्टेबल रहेगा, चलो चलो तुम भी अपना सामान पैक करो। तो उसके बाद वो सारा सामान उसके सर्वेंट जो अंकल के जो नौकर होते हैं वो भी वांग जी का सारा सामान उठा लेते हैं वहाँ से, और वो लोग रात को ही मतलब कि घोड़ों पे सवार होके जो वांगजी का घर था वो थोड़ा दूर था मतलब कि महल से था तो सिटी में पर दूर था तो वो उसको वहाँ से लेके उसको महल के बीचों बीच शिफ्ट करा देते हैं, जहाँ पे जो उसके अंकल हैं वहाँ रहते हैं और उसके साथ में वाला कमरा ही उसको दिया जाता है। तो वांगजी सब चीज़ को समझ तो रहा था कि उसके अंकल ऐसा क्यों कर रहे हैं, बट वो कुछ बोलता नहीं है और मना भी नहीं कर पाता है। तो उसको शिफ्ट कराते हैं उसके अंकल और उसको कहते हैं कि देखो अगर तुम्हें कोई भी परेशानी कोई भी दिक्कत हो तो तुम मुझे कह सकते हो और कल से तुम मेरे साथ ही रहोगे, हम सभी काम साथ में करेंगे, सही फैसले साथ में लेंगे और तुम मेरे साथ ही बैठोगे ताकि तुम सीख सको कैसे किंग बनना है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि अब जल्दी ही तुम किंग बन जाओगे, वो समय आ रहा है, क्योंकि अब तुम बहुत काबिल होते जा रहे हो। वैसे कि तुमने अपने काबिलियत मुझे कल दिखाई, जो गद्दार थे उनको पकड़ा, कितने कितने काबिल हो तुम। तो इसीलिए मैं चाहता हूँ कि तुम जल्दी जल्दी अपने ऊपर वर्क करो ताकि जो है तुम किंग बन सको, समझ गए? तो वांग जी कहते हैं जी ठीक है। तो उसके बाद होता ऐसा है कि जो उसके अंकल होते हैं वहाँ से वांग जी को अलविदा कह के चले जाते हैं और उसके अंकल के जाते ही जो वांग जी है वेंग की तरफ देखता है और तो वेंग जो होता है वहाँ पर खड़ा होता है और वांग जी उसके पास आके कहता है कि तुम तुम कहाँ, तुम ठीक तो हो? तो वेंग कहता है जी मैं ठीक हूँ। तो उसके बाद वांग जी कहते हैं कि हम अंकल ने हमें यहाँ बुलाया, इसका मतलब कि उन्हें हम पे शक हो गया और वो उन्होंने हमें यहाँ नज़र रखने के लिए बुलाया है, तो तुम ज़्यादा केयरफुल रहोगे, तुम कोई भी ऐसी वैसी हरकत नहीं करोगे जिससे कि तुम्हें शक हो, क्योंकि अगर मुझे हो कुछ हो ना हो बट अगर तुम्हें उन्हें तुम्हारी रियलिटी का पता लग गया तो तुम ज़िंदा नहीं बचोगे। तो मैं कहता है जी ठीक है। तो उसके बाद वांग जी कहता है कि अभी के लिए कोई मिशन नहीं होगा, अभी का तो तुम्हें ये काम है कि तुम्हें मेरे साथ रह के उनसे बचे रहना है और किसी को ये बात नहीं खबर लगने देनी है कि तुम कौन हो। तुम मेरे असिस्टेंट हो, मेरे नौकर हो, तुम बाकी सबसे छुप के दूर रहोगे, तुम हर खेल दूरी बना कर रहोगे, तुम किसी भी अल्फ़ा के पास नहीं जाओगे। भले तुमने मेडिसिन ले रखी है बट ये नहीं पता कि कब तुम्हारी हीट तुम पर अटैक कर जाए पिछली बार की तरह, तो मैं चाहता कि तुम्हारे लिए हार्मफुल हो। तो वो कहता है ठीक है। कि तभी जो उसके अंकल का एक और आदमी, खास आदमी होता है एक और, वो आता है और उसके आते ही जो दोनों दूर हो जाते हैं और वो कहता है कि आ, आपको मैं बताना भूल गया कि आपके जितने भी नौकर हैं उन सभी का कमरा उधर उधर रखा गया है, आपको मर्जी है आप किसी भी अपने नौकर को कोई भी रूम दे सकते हैं, अगर ऐसा नहीं है तो आप उन लोगों के साथ में भी रह सकते हैं। तो तो वांग जी कहता है जी ठीक है। और उसके बाद कहता है कि वैसे हाँ जो हमारे सैनिक हैं वो हमेशा आपके कमरे के पास रहेंगे और अगर आप चाहें तो एक दो अंदर भी रह सकते हैं, आपको कुछ भी हो तो आप तुरंत बुला लीजिएगा, तुरंत आपकी सेवा में हाजिर हो जाएंगे, यह सब आपकी सेफ्टी के लिए है। तो वांग जी कहता है ठीक है जी आपका शुक्रिया। तो चला जाता है। वांग जी कहते हैं कि सेफ्टी के लिए नहीं, यही नज़र रखने के लिए है, क्योंकि अंकल को डर है कि जैसे इस बार मैंने उनका बहुत बड़ा प्लान फ्लॉप कर दिया और उनको इतना बड़ा नुकसान हुआ, तो उनको ऐसा नहीं कि अगर इसके अलावा अगर मैंने कुछ और ऐसा किया तो इस बात उनकी गद्दी पे आएगी।
तो यही रीज़न है कि उन्होंने मुझे यहाँ बुलाया है ताकि मुझ पर नज़र रख सकें और ध्यान रख सकें मैं कोई भी ऐसा वैसा काम ना करूँ जो उनके लिए अच्छा ना हो और जो उनके लिए ख़तरनाक हो। मैं सब समझ रहा हूँ। वांजी से कहता है और फिर वांजी जो है कहता है कि तुम मेरे सामने वाले कमरे में जाके रहोगे और छोटा कमरा उधर रहोगे ताकि मैं तुम्हारे पर नज़र रख सकूँ। और किसी भी गार्ड ने तुमसे पूछा कि तुम इस कमरे में क्यों रह रहे हो तो तुम कह देना कि मैं वांजी का खास आदमी हूँ और मुझे जो है बहुत, मुझे जो है तुम, मुझे जो वांजी की मदद करनी पड़ती है छोटे छोटे काम में तो इसलिए तुम यहाँ रह रहे हो, ठीक है। तो तो वेंग कहता है ठीक है। तो वेंग का सामान वहाँ शिफ्ट करा दिया जाता है और वांजी सोच रहा होता है कि अब वो कैसे करे, उसको अपने सभी मिशन जो रुकने पड़ रहे होते हैं जो उसने सोच के रखे थे कि वो ऐसा करेगा ऐसा करेगा, जिससे कारण जो सब कुछ ठीक होगा, बट अभी फ़िलहाल वो शांत हो जाता है। उसको तलाश होती है कि कैसे टाइम बीतेगा और उसके अंकल जो है उसके ऊपर से थोड़ी नज़र हटाएँगे और जैसे ही वो फ्री होगा वो तुरंत फिर से जो अपने काम में लग जाएगा और इस बार वो ऐसा करेगा कि सीधा जो बात उसके अंकल के ऊपर आएगी और उनको वो गद्दी से उतारे खुद गद्दी पे जाएगा। वांजी का था ये प्लान था। तो ऐसे धीरे धीरे समय जो बीत रहा था और वांजी था वो अपने अंकल के साथ रहने लग गया था। वो उनके जो जैसा कहते वो वैसे ही करता, उनके साथ ही जाता, सारे डिसीजन वगैरह लेता। बट वांजी को भी अपने अंकल की चीज़ पसंद नहीं थी कि वो अभी भी हमेशा ओमेगाज के बीच घिरा रहते रहते थे रातों के बीच में। उनके जो कमरे में ओमेगास का आना जाना लगा रहता था। तो तो वेंग जो वांजी को चीज़ें पसंद नहीं थी कि जो उसका जो अंकल है वो इतना रंगीन किस्म का आदमी है। जो यही कारण है कि आज तक उनकी कभी एक फैमिली नहीं बन पाई, क्योंकि कभी उनका जो एक ओमेगा से मन नहीं भरा, वो कभी एक पे संतुष्ट नहीं रह पाए। तो वांजी को चीज़ें अच्छी नहीं लगती होती, बट वो अपने अंकल को कुछ नहीं कहता है इस बारे में। तो धीरे धीरे समय बीत रहा होता है तो क्या होता है कि जब कुछ समय आता है तो अचानक से जो वेंग और वांजी का जो मिलना जुलना थोड़ा कम हो गया होता है। एक दिन वेंग जब उठता है तो उसकी तबीयत थोड़ी ख़राब सी होने लग जाती है, थोड़ा चक्कर से आने लग जाते हैं। तो जब वेंग जो है अपने आप को संभालता है और और वो देखता है तो उसको अपने अंदर कुछ चेंज लग रहे होते हैं अपनी बॉडी में। उसकी जो बॉडी है थोड़ी सी मतलब कि अननोन चेंजेस उसको नज़र आ रहे होते हैं, वो समझ नहीं आता उसको हो क्या रहा है। तो वेंग को लगता है कहीं फिर से उसकी बॉडी पे कोई ओमेगा सिम्टम्स तो नहीं हावी आ रहे, कहीं उसकी हीट तो नहीं आने वाली है, उसको ये डर लग रहा होता है। कि तो जब वांगजी होता है वो वेंग को बुलाता है तो वेंग जाता है, वो वांगजी का काम वगैरह करा रहा होता है कि अचानक से काम कराते कराते ना वेंग का जो मन होता है वो ख़राब हो जाता है और उसको तो वॉमिटिंग सी आने लग जाती है, तुरंत वहाँ से भागता है और वॉमिटिंग करके आता है तो अचानक से उसको हल्का चक्कर सा आने लग जाता है। वो गिरने वाला था कि वांगजी उसको पकड़ लेता है और उसको पूछता है क्या हुआ, तुम्हारी तबीयत ठीक है, तुम्हारा फेस भी बहुत ही पेल लग रहा है, क्या हुआ है? तो वेंग कहता है कि पता नहीं शायद मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, मुझे कुछ अजीब सिम्टम्स दिख रहे हैं। तो वांगजी थोड़ा घबराता है, फिर उससे कहता है कि मेरी बात सुनो, मैं तुम्हारे लिए यहाँ डॉक्टर को नहीं बुला सकता क्योंकि इन लोगों को पता लग जाएगा कि आखिर मैं किसके डॉक्टर बुला रहा हूँ, तो तुम खुद बाहर जाओ जाके डॉक्टर से मिल के आओ और जो मेरा पर्सनल जो डॉक्टर है, डॉक्टर लेडी है उसके पास जाओ, मिल के आओ, मैं तुम्हारे साथ सैनिक भेज देता हूँ और जाके दिखा के तुरंत वापस आओ और बताओ कि तुम्हें क्या हुआ है और उसकी सारी मेडिसिन लेके आओ क्योंकि हमें पता नहीं कब तक यहाँ रहना पड़ेगा और अगर तुम्हारी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है तो वेंग कहता नहीं मैं ठीक हूँ, मुझे डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। तो वांजी कहता तुम ठीक नहीं, तुमने अपनी हालत देखी है कैसी हो रखी है। तो वेंग कहता है ठीक है मैं थोड़ा रुक के चला जाऊँगा। तो वांजी कहता है हाँ ठीक है। तो उसके बाद जो है वांजी जो है वो वेंग के ऊपर थोड़ा ध्यान रखने लग गया था कि पता नहीं कब वेंग को चक्कर वगैरह आ जाए और तबीयत ठीक नहीं थी। अगर उसे अंकल ने पूछा कि उसको क्या सिम्टम्स आ रहे हैं तो वो क्या बताएगा, ये खुद वांजी को पता नहीं था कि उसको हो क्या रहा है। तो इधर जो था वांजी थोड़ा ख्याल भी रख रहा था छुप छुप के वेंग का और उधर अपना काम भी कर रहा होता है कि तभी क्या होता है वेंग जो होता है वो जाता है मार्केट के लिए छुप छुपा के अपना भेष वगैरह बदल के बिल्कुल अकेला जाता है वांजी को बिना बताए और वही उसी डॉक्टर लेडी के घर पे जाता है और जाके उसको मिलता है और अपना सिम्टम्स वगैरह बताता है। और जब वो लेडी होती है उसको चेक करती है, अच्छे से एग्जामिन करती है, तो वो मतलब थोड़ा देर शांत रहती है और फिर उसको कहती है कि वेंग तुम थ्री मंथ्स प्रेग्नेंट हो। ये बात सुन के जो वेंग होता है वो हैरान रहता है, कहता है क्या? तो वो कहते हैं कि हाँ तुम प्रेग्नेंट हो तीन मंथ से, तुम्हें इस बात का पता पहले नहीं चला तो तुम्हें सिम्टम्स दिखे थे? तो वो कहते हैं कि नहीं मुझे तो लगा शायद मुझे कोई और ओमेगा सिम्टम्स आ रहे हैं शायद हीट का आने से पहले। तो वो कहती है कि तुम्हें ये पता तुम्हारी हीट आई थी? तो वो कहता है कि हाँ आई थी। और फिर वो बोलता है कि तुमने अपनी हीट किसी के हाथ बिताई थी? तो इस बात पे जो वेंग होता चुप हो जाता है। तो लड़की समझ आती है कि हाँ ऐसा हुआ था। तो कहता है कि तो ये उसी का रिजल्ट है और तुम थ्री मंथ्स प्रेग्नेंट हो तो मैं चाहूँगी कि तुम ये बात वांजी को बता दो, तभी तुम्हारे लिए भी सही होगा और उसके लिए भी सही होगा, क्योंकि अपना तुम्हें क्या कुछ सामना करना पड़ेगा। तो इस बात पे विंग सिर लाता है और वहाँ से चला जाता है और घर आता है। वो बहुत ज़्यादा टेंशन में डिप्रेशन में होता है इस टाइम, उसको समझ नहीं आता कि वांजी से क्या बोले कि वो प्रेग्नेंट है और वो भी उसी के चाइल्ड से। उसको पता था कि जो वांजी है उसको कभी एक्सेप्ट नहीं कर सकता क्योंकि वो जहाँ से आया है और जो वांजी जो जहाँ पे है वहाँ बहुत दूरियाँ हैं उन दोनों के बीच में, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। और अगर वांजी ने उसको एक्सेप्ट कर भी लिया तो इसके बदले वांजी को अपनी गद्दी यानी क्या कुछ खोना पड़ सकता है क्योंकि ये उनके नियमों के ख़िलाफ़ है। और ये जो बेबी है ये वांजी का, उसको भली भांति ये बात चीज़ पता है, पर वो ये चीज़ वांजी को बताता नहीं है। उसको ये नहीं था कि वो वांजी का फ्यूचर तबाह करे अपनी गलती के कारण, क्योंकि इसमें उसको पता कहीं ना कहीं उसकी गलती है, इसमें वांजी की कोई गलती नहीं है क्योंकि वांजी ने उसके साथ ज़बरदस्ती नहीं की थी, उसने वांजी को बुलाया था, इनवाइट किया था इस चीज़ के लिए। तो सोचता है कि अब उसको इस चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी और फिर सोचता है कि क्यों ना वो यहाँ से बहुत दूर चला जाए और खुद ही बेबी को अकेले पाले। तो फिर सोचता है कि नहीं ये चीज़ सच्ची नहीं, सही नहीं होगी, तो तभी कहीं ना कहीं से अगर उनको पता लग गया वांग जी को तो वो मुझे ढूंढ लेंगे और मुझे माफ़ नहीं करेंगे इस चीज़ के लिए। तो वही सोच रहा था, वो दो दिन हो जाते हैं वो वो मतलब वांजी से मिलता नहीं। वांजी उसके बारे में पूछता तो है बट सब लोग कहते हैं कि उसकी तबीयत ठीक नहीं है इसलिए वो आराम कर रहा है। तो वांजी जो है उसको भी टाइम नहीं लगता वेंग से मिलने जाने का।
तो होता ऐसा है कि वेंग जो सोचता है कि वो जो इस बच्चे को गिरा देगा, इसके लिए वो मतलब कि सारे मतलब इन्फॉर्मेशन निकालता है और वो मतलब कि उस लेडी के पास नहीं जाता, वो किसी और डॉक्टर के पास जाता है, वहाँ निकलता है पता पता लगा के ताकि वहाँ आके अबॉर्शन करा सके। और वो जैसे ही मतलब कि उस लेडी के पास, उस डॉक्टर के पास पहुँचता है और तो वो जैसे ही अंदर जाने वाला होता है कि तभी वहाँ पे जो वांग जी के अंकल के जो सैनिक होते हैं वहाँ पे आए थे और वो उसको पकड़ लेते हैं और पकड़ के उसको वहाँ से ले जाते हैं। कि तभी जो होता है ऐसा कि वहाँ पे एक सभा होती है छोटी सी, वहाँ पे मतलब खास खास जो मिनिस्टर्स होते हैं बैठे होते हैं, वहाँ पे वांग जी को तुरंत बुलाया जाता है। वांग जी आता है वहाँ पे और वांग जी अपने अंकल से पूछता है कि अंकल क्या बात है, आपने मुझे इस समय बुलाया है, सब कुछ ठीक तो है, रात का समय होता है, आपने इस टाइम बुलाया, मैं तो अभी अभी आराम करने जा रहा था। तो उससे अंकल कहते हैं कुछ मसला ही ऐसा होगा कि तुम्हें तुम्हें इस समय बुलाना पड़ रहा है, क्या तुम्हें अपने आदमी का पता नहीं कि कौन क्या है और क्या चीज़ है, कि तुम्हें सब कुछ पता है वांग जी। तो वांग जी कहता है मैं कुछ समझा नहीं अंकल। तो इस बात पे जो अंकल होता है वो इशारा करता है, तो सैनिक होते हैं वो वेंग को पकड़ के ले जाते हैं। वांग जी देखता है कि वेंग को चोट लगी होती है, उसके मुँह से जो खून निकल रहा होता है। तो वांग जी कहता है कि आपने इसको क्यों पकड़ा है अंकल, इसे छोड़ दीजिए। तो उस अंकल कहता है कि ऐसे क्या छेड़, इसने धोखा किया हम लोगों के साथ, ये तुम्हें पता ही है कौन है, ये एक ओमेगा है। तो वांग जी सारा चुप रहता, कुछ नहीं बोलता। फिर उसके अंकल कहते हैं कि सबसे बड़ी बात ये एक ओमेगा है और ये नहीं कि ओमेगा, ये प्रेग्नेंट है और ये अपना अबॉर्शन कराने के लिए गया था और जहाँ पे गया था वो हमारा ही आदमी था और उसने हमें इस बारे में ख़बर दे दी और हमने इसे पकड़ा, इससे बहुत पूछा गया, इससे बहुत मारा गया कि, कि बताओ कौन है इसका फादर, बट ये बता नहीं रहा। तो मैं तुम्हें चाहता हूँ कि तुम इससे पूछो कि कौन है इस बच्चे का फादर और जो भी इसका फादर उसकी पनिशमेंट दी जाए, क्योंकि तुम्हें पता है क्योंकि ये यहाँ पे आया है उसके बाद ये चीज़ हुई है, तो ज़रूर कोई ना कोई रॉयल मेंबर है। अगर किसी रॉयल मेंबर ने एक मेल ओमेगा को प्रेग्नेंट किया है तो ये बहुत बड़ी बात है, उसे इस चीज़ की पनिशमेंट ज़रूर मिलेगी। वांग जी ये सुनता है और सुन के अपने दिमाग में जोर डालता है कि प्रेग्नेंट, और फिर उसको बहुत सारी बातें याद आती हैं कि उस दिन वेंग की हीट में वो दोनों इंटीमेट हुए थे और उस टाइम में शायद वेंग जो था ये प्रेग्नेंट हो गया और उसको याद आता है कि वेंग के सिम्टम्स सब कुछ, और वो याद करता है कि उसकी प्रेगनेंसी को थ्री मंथ्स हो गया और ये वही दिन था। तो वांग समझ आता है कि बेबी किसी और का नहीं उसका ही है, बट जो वांग जी कुछ कह नहीं रहा होता, सोच ही रहा होता है कि तभी जो उसके आदमी जो होता है उसके अंकल का, वो वेंग को मतलब कि ऐसे लटा के उसे उसके गर्दन पे तलवार रख देता है, कहता है कि बस तुम बताओगे कि नहीं इसका फादर कौन है। तो वेंग चिल्लाते हुए कहता है कि तुम्हें जो करना है कर लो, मैं नहीं बताऊंगा। तो तभी जो आदमी होता है वो जैसे ही जो अपनी स्वॉर्ड है वेंग को मारने आता है तभी वांग जी जो होता है बढ़ता है और बढ़ के स्वॉर्ड को अपने हाथ से पकड़ लेता है।
और उसके स्वॉर्ड को पकड़ के फेंक देता है और कहता है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ऐसा करने की? और जो वेंग डर गया होता है, रो रहा होता है, उसको पकड़ता है, कंसोल करता है, अपने हक करता है, अगर तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इसके साथ ऐसा करने की? तो तो उसके अंकल गुस्से में कहते हैं, वांग जी तुम्हें क्या कर रहे हो? तो वांग जी कहता है कि अंकल आप जिसकी बात कर रहे हो ये ओमेगा मेरा है और ये जो बेबी है ये भी मेरा है, इसके अंदर ये मेरा ओमेगा है, मैंने इसके साथ शादी की है और हम दोनों हस्बैंड्स हैं और ये जो बच्चा है ये मेरा है, तो आप लोगों को कोई हक नहीं है कि आप इसके साथ ऐसा करेंगे, आप अपना हिम्मत कैसे उसे हर्ट करने की। तो उसे अंकल कहते हैं, वांग जी तुम पागल हो गए हो, तुम ऐसी बातें कर रहे हो। तो वांग जी कहते हैं, हाँ हाँ पागल हो गया, बट ये बच्चा मेरा है। तो उसे अंकल बहुत गुस्से में कहते हैं, तुम्हें इसका पता है ऐसा तुम्हें क्या सज़ा मिल सकती है इसकी? तो वांग जी कहते हैं, आपको जो करना है कर लीजिए, बट आप इसको कुछ नहीं कर सकते हो, ये भी मेरा है। तो उसे अंकल कहते हैं अगर तुम्हारा है तो फिर इसे गिराने क्यों गया था? तो तो वांग जी कहते हैं कि मुझे इस बारे में नहीं पता, मुझे बस इतना पता है कि ये भी मेरा है और अब मैं इसे कुछ नहीं होने दूंगा। ऐसा है कि उसको जो अपना हाथ है वांग जी की टमी, वेंग की टमी पे रख लेता है, कहता है कि ये मेरा है। तो उसके अंकल बहुत गुस्सा हो रहे होते हैं, अगर तुम्हें पता है तुमने क्या किया है, तुम्हें इसकी बहुत बड़ी सज़ा मिलेगी, तुम्हें तो मिलेगी ही मिलेगी, पर ये ओमेगा ज़िंदा नहीं रह पाएगा। तो वांग जी कहता है कि प्लीज़ आप इसे कुछ मत कीजिए। वांग उसके अंकल है वो जो वांग जी से उसको वेंग को अलग कर लेते हैं, कहते हैं कि इसको ले जाओ, सज़ा मिलेगी इसको। पर जो वांग जी होता है वो घुटने के बल जाता है और उसके अंकल के पैरों को पकड़ लेता है, कहता है प्लीज़ इसे कुछ मत कीजिए अंकल, प्लीज़ मैं इसे बहुत प्यार करता हूँ, ये बेबी मेरा है, प्लीज़ कुछ मत कीजिए, इसके अंदर हमारा खून है, ये हमारा ब्लड है, आप इसे कुछ नहीं कर सकते। एक बार सोचिए ज़रा, अगर वो एक बेबी बॉय हुआ, सोचिए ज़रा वो एक अल्फ़ा हुआ, आप एक बार सोचिए सही, वो अगर हमारा नेक्स्ट हायर हो सकता है। उसे अंकल कहते हैं नेक्स्ट हायर, वो भी एक ओमेगा मेल का, हमारे यहाँ हमेशा ओमेगा वुमेंस के नेक्स्ट हायर हुए ना कि ओमेगा मेल्स के। तो वांग जी कहता है बट मुझे इससे ही प्यार है, मैं इसके अलावा और किसी और के साथ बेबी नहीं कर सकता हूँ, ये मेरा है, अगर ये बेबी नहीं तो मैं फिर कभी आपको जो है बेबी का सुख नहीं दूंगा। तो उसके अंकल सोचे पड़ जाते हैं और फिर कहते हैं कि अभी इसे कुछ नहीं किया जाएगा, अभी के लिए तुम इस ओमेगा को नज़र बंद कर दो, बाकी हम बाद में देखते हैं क्या करना है क्या नहीं करना है। वांग जी उसको रोकने की ट्राई करते हैं सैनिकों को, बट वो ले जाते हैं वेंग को और बंद कर देते हैं। इधर वांग जी होता है वो अपने अंकल को रोकता है, बट उसके अंकल नहीं रुकते हैं, वो अपने कमरे में चले जाते हैं। तो वांग जी बहुत घबरा रहा था कि कहीं वेंग कुछ हो ना जाए। तो इसके बाद इस पार्ट को एंड करते हैं गाइस। नेक्स्ट पार्ट में देखते हैं कि वांग जी और वेंग का क्या होता है और वांग जी कब कन्फ्रंट करेगा वेंग को उसकी हरकत के लिए जो उसने किया है। Thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब।